hello friends, Swagatap ideal अपसी मेरी YouTube चैनल जिसका नाम है Vikaas3Want friends अगर आप एक YouTuber है और YouTube पर आपका चैनल है और आप अपने YouTube चैनल के URL को अपने friends के साथ या किसी के भी साथ Share करना चाते हैं उसे भीजना चाते हैं या फिर आप अपनी किसी भी YouTube वीडियो को किसी भी अपने फ्रेंट्स के साथ शेयर करना चाहते हैं लेकिन आपको यह नहीं पता कि आप उसके लिंक को कैसे कोपी करेंगे तो आज की स्वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने YouTube चैनल के लिंक को और अपनी YouTube की किसी भी वीडियो को या फिर YouTube के उपर जितनी भी वीडियों हैं उसके लिंक को कैसे कोपी कर सकते हैं तो वीडियो को पूरा लास तक ज़रूर देखेगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है जोसे प्लीज सबस्क्राइब करें और नोट तो friends हम आ चुके हैं अपने mobile phone की screen के उपर जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें सबसे पहले हमें YouTube application के अंदर जाना है तो मैं इस पर tap करता हूँ और इसमें अपने channel से login कर लेना है जैसे मैंने अपने एक Demi channel से इसमें login किया हुआ है उसके बाद आपको top right corner में अपने channel के icon के उपर click करना है और उसके बाद आपको your channel के अंदर जाना है सबसे पहले मैं आपको सिखा रहा हूँ कि आप अपने channel के URL को कैसे copy कर सकते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर फिर से top right corner में ही 3 dots दिखाई देंगे आपको इनके उपर click करना है उसके बाद आपको यहाँ पर share का option दिखाई देगा आपको इस share वाले option पर click करना है उसके बाद आपको यहां पर सबसे उपर copy link option दिखाए देगा आपको इस पर tap कर देना है तो आप जैसे इसे copy link कर देंगे तो यहां से copy हो जाएगा आपके channel का URL और इसे आप कहीं भी अपने friends को WhatsApp के जरीए, Facebook के जरीए, Instagram के जरीए भेज सकते हैं तो इस तरह के से आप अपने channel के link को share कर सकते हैं, अब मैं आपको सिखाता हूं कि किसी भी YouTube video या अपनी YouTube video के link को कैशे share कर सकते हैं तो YouTube video के link को copy करने के लिए, आपको सबसे पहले, मैं दो तरीके बताता हूँ इसमें सबसे पहला है एक तो आप नीचे यहाँ पर वीडियो देख रहे है तो आप simply जैसे यह वली वीडियो है पहली तो इसमें आपको यहाँ पर side में 3 dots दिखाई दे रहे हैं आपको इन 3 dots पर click करना है उसके बाद आपको यहाँ पर share पर click करना है और फिर आपको यह copy link option आ करेंगे तो यह video open हो जाएगी ठीक है तो इसको हम stop कर देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वीडियो के नीचे शेयर का एक option आ रहा है थर्ड नंबर पर इस शेयर वाले option पर click करना है और यहाँ से आप इसे copy link कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अपने YouTube वीडियो के इस तरीके से copy कर सकते हैं अगर फिर भी वीडियो से related कोई भी query कोई भी question आपके mind में है तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूछ सकते हैं और अगर आपको यह video अच्छी लगी हो आपको पसंद आई हो तो आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें थैं थैंक यू